24 मार्च होलिका दहन के दिन आप बहुत सारे उपाय करते हैं। होलिका में बहुत सारी चीज़ें डालते हैं जिससे आपके घर में सुख शांति आती है, तब नकारात्मकता सारी जल जाती है। जो भी नेगेटिविटी होती है ब्रह्मांड में चारों तरफ, वो आपके उन चीज़ों से, जिन चीज़ों को आप स्पर्श करके या अपने सिर से सात बार बार के होलिका दहन में डाल देते हैं, तो आपके सारी समस्याओं का अंत उसी समय हो जाता है। ये तो हुई हमारे होलिका दहन के दिन की बात। और अब अगले दिन, यानी कि होलिका दहन से अगले दिन धुलंडी के दिन आप होलिका की राख लेके आते हैं। उसको भी कई तरह से प्रयोग में लिया जाता है, जिससे अपने घर की सारी समस्याएं समाप्त हो जाती हैं, आपके जीवन के बहुत सारे दुखों का अंत हो जाता है। राख से भी ऐसे उपाय किए जा सकते हैं, लेकिन आज हम राख के किसी उपाय पर बात नहीं कर रहे हैं। आज मैं आपको होलिका दहन के अगले दिन एक ऐसा चमत्कारी उपाय बताऊंगी जिससे बच्चों के, जिनके विवाह में लगातार देरी हो रही है, बहुत लंबे समय से विवाह अटका हुआ है, परेशानी बनी हुई है घर में, इसको माता-पिता की भी और बच्चों की भी, तो ऐसा क्या चमत्कारी उपाय करें जिससे कि तुरंत बच्चों का एक ही दिन में विवाह योग बन जाए और shighar vivah उनका तय हो जाए, यानी कि पक्का हो जाए। तो नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ वीना शर्मा। अगर आप वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका सब्सक्राइब हमारी हौसला और हिम्मत बनता है और आपका एक शेयर दूसरों के जीवन में हो सकता है वक्त बदल जाए, उनके जीवन में खुशियाँ आ जाएं, तो आपके जीवन का भी वक्त बदलेगा और आपके जीवन में भी खुशियाँ आएंगी। यानी कि कुल मिला के मेन समस्या विवाह की जो सॉल्व हो जाएगी आपकी भी और जहां आप शेयर करेंगे उसकी भी, क्योंकि ये उपाय होते ही इन विशेष दिनों में इतने चमत्कारी हैं। करिएगा क्या, अगले दिन धुलंडी में आप सुबह नहा धो के Holi खेलते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग एक काम करें, आपके नहा धो के पूजा घर में बैठ जाएं। इसको माता पिता कर लें चाहे बच्चे कर लें। एक तो आपको सबसे पहले ये देखना होगा, मान लीजिए मैं भोलेनाथ की भक्त हूँ तो आप कृष्ण भगवान के भक्त हो सकते हैं, आप लड्डू गोपाल जी के भी हो सकते हैं, गणपति बप्पा के हो सकते हैं। आपके कौन इष्ट देव हैं, आपके जो भी इष्ट देव हों उन्हीं के लिए ये उपाय करना है सबसे पहले। हो सकता है प्रभु श्री राम को आप मानते हो, हो सकता है आप विष्णु भगवान को मानते हो, नारायण भगवान को, जिसको भी मानते हैं, यानी कि लड़के लड़कियां भी देख लें कि वो किसको मानती हैं, किसको अपना इष्ट देव मानते हैं, और माता पिता भी देख लें कि वो किसको अपना इष्ट देव मानते हैं, जिसकी भी सबसे ज़्यादा पूजा करते हैं, जिसके बारे में उनका अटल विश्वास है, जिनके सामने वो अपनी बात रखते हैं और उनकी बात लगभग पूरी हो जाती है, हमेशा उनको लगता है कि यही देवता हमारे पूजनीय हैं, तो उन देवता को आप पहले दिन जो आपके घर में रंग लेके आए खेलने के लिए, उन रंगों में से थोड़ा सा पहले रंग निकाल के, विशेष तौर से गुलाल, कोई और रंग की मैं बात नहीं कर रही हूँ, ऑरेंज हरा भी हो सकता है, लेकिन अन्य कोई और रंगों की बात नहीं कर रही हूँ। गुलाल आप निकाल के थोड़ा सा कटोरी में सबसे पहले उन भगवान के चरणों में लगाएं, उन भगवान के चरणों में लगाएं। आपके चित्र है, तस्वीर है, मूर्ति है, जो भी है, सबसे पहले उन भगवान के जिनको आप अपना इष्ट देव मानते हैं उनके चरणों में लगाएं। लेकिन लगाएं जोड़े के साथ। जैसे अगर भोलेनाथ को मानते हैं उनको लगाते हैं तो माँ पार्वती को ज़रूर लगाएं, विष्णु भगवान को मानते हैं तो माँ लक्ष्मी को लगाना ज़रूरी है, भगवान कृष्ण को मानते हैं तो माँ राधिका को लगाना ज़रूरी है। इसी तरह से आप अगर भगवान गणपति बप्पा को मानते हैं तो माता रिद्धि सिद्धि को भी लगाना बहुत ज़रूरी है। जोड़े में लगाना गुलाल, जिनको भी रंग लगाना जोड़े में लगाना, और जोड़े में लगाने के बाद अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करना, शीघ्र विवाह की कामना की प्रार्थना करना, सबसे पहले उनको गुलाल अर्पित करने के बाद, और हाथ जोड़ के पाँच मिनट तक उनका किसी मंत्र का जाप कर देना। बहुत सीधा सा, सिंपल सा, कोई भी जय श्री राधा कृष्ण, जय सिया राम, ओम गुरुवे नमः, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिव पार्वती, कोई भी छोटा सा एक मंत्र ग्यारह बार या इक्कीस बार उनके सामने बैठ के जप के आपको बस ये काम तो यहाँ आपका पूरा हो गया। अब ये जो गुलाल है आपके पास बचा हुआ, इसको उठाना और बाहर आपके मेन गेट पर लेके आना। सबसे पहले मेन गेट के आपके दोनों तरफ इस सूखे गुलाल से एक एक स्वास्तिक बना देना, गेट के दोनों साइड में, दाएं और बाएं साइड में, और थोड़ा थोड़ा नीचे यानी कि छिड़क भी देना, जहां आपके कॉर्नर हों दोनों साइड में, दाएं और बाएं, थोड़ा थोड़ा दरवाजे के दोनों ओर छिड़क देना। और उसके बाद से आपको क्या करना है कि ये गुलाल जो है आपके पास, इसको लेके आपको गौ माता के पास जाना है। सबसे पहले गौ माता के आ, माथे पर तिलक करिए इसका, जो गुलाल है आपके पास इसका, और छोटा सा अंगूठे से तिलक कर दीजिए या अंगुली से एक टीका लगा दीजिए उनके माथे पर। देखिए गोवंश होना चाहिए। अगर आपको ये लगे कि गाय नहीं मिल रही है, छोटी गाय की बछड़ी होती है, वो हो तो उसकी भी, उसको भी लगा देना। और अगर मान लीजिए बैल के रूप में बछड़ा होता है, बैल होता है, यानी कि गोवंश होना ज़रूरी है। गाय मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, आपके सोने में सुहागा होगा। और गाय ना मिले तो गोवंश में जो भी मिल जाए उसके माथे पर थोड़ा सा तिलक लगाना। और फिर जो बाकी बचा हुआ गुलाल हो आपके कटोरी में, वो उनके पैरों पर, दोनों पैरों पर थोड़ा थोड़ा अपने हाथ से लेके छिड़क देना। ये दूरी से छिड़कना, वो मारे ना आपको, कहीं नज़दीक होके उनके पाँवों को छूकर लगाने मत लग जाना। भाई अगर गाय सीधी सादी हो, बछड़ी हो, छोटी बछड़ा हो, उसके आप हाथ लगा के टच करके उसके पैरों को गुलाल लगा सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। आपको क्या कहते हैं कि एक सप्ताह भी नहीं लगेगा अगर आपने इस तरह से गुलाल लगा दिया तो, विवाह शादी पक्का होने में, तय होने में। और अगर मान लीजिए बड़ा बैल हो जिसके आप नज़दीक नहीं जा सकते, तो फिर दूर से ही आप थोड़ा थोड़ा गुलाल दोनों पैरों पर, उनके अगले जो पैर हैं और पिछले जो पैर हैं, चारों पैरों पर थोड़ा थोड़ा दूर से ही यूँ यानी कि छिड़क देना, फेंक देना थोड़ा सा, उनके पैरों पर लग जाना चाहिए वो। ये काम जो बच्चे अपने विवाह की देरी को झेल रहे हैं वो कर लें चाहे, और चाहे माता पिता कर लें इसको अपने बच्चों के विवाह के लिए। इस गुलाल को छिड़कने के बाद अब जो पीछे आपकी अंगुलियाँ, आपका अंगूठा, उन पर जो थोड़ा बहुत गुलाल लगा रह गया, अब आपके माथे पर एक बिंदी उस गुलाल की ज़रूर लगा लेना लास्ट में। और वहीं खड़े रह के हाथ जोड़ के गौ माता के सामने, या वहाँ तो आपने अपने इष्ट देव को गुलाल लगाया, यहाँ आपने 36 करोड़ देवी देवता को गुलाल लगाया है और आपने अपने बच्चे के या खुद ने अपने विवाह की कामना की है। यहाँ पर खड़े रह के हाथ जोड़ के मन ही मन अपनी कामना बोल दें और आप देखेंगे तुरंत रिश्ता जुड़ेगा आपका, तुरंत रिश्ता आएगा, तुरंत रिश्ता पक्का होगा और शीघ्र विवाह योग बनेगा। इसको बहुत छोटा सा काम है, अगले दिन होलिका दहन के अगले दिन अपना के देखना, आप मान जाएंगे कि चमत्कार हो गया बच्चों के जीवन में, शीघ्र विवाह होगा। कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय ज़रूर लिखना। Holi के मौके पर आपको तुरंत आशीर्वाद मिलेगा भगवान का। वीडियो देखने के लिए आपका सबका बहुत बहुत धन्यवाद।